यूट्यूब हो या इंस्टाग्राम, यूट्यूब शॉट्स हो या फिर इंस्टाग्राम फीड हो छंगानी कलब कचोडी वाले के वीडियोज आपको हर जगे पे दिखने को मिल जाएंगे जैसे कि आप सभी को पता है कि छंगानी कलब कचोड़ी वाले अंकल जो है काफी गुसे वाले है और वो काफी जादा गुसा हो जाते हैं जबी भी कोई food vlogger या फिर कोई content creator जो है उनसे जाके इंट्रिव्यू लेता है अब क्या ही करें इस बार तो हदी हो गई मतलब छंगानी कचोड़ी वाले के पास एक बंदा गया और ऐसे कुछ सवाल पूछे ऐसे तीखे सवाल पूछे जिसके बार छंगानी कचोड़ी वाले अंकल काफी जादा गुसा हो गए इतना जादा गुसा हो गए कि गुसे में आके उन्होंने तो बहुत सारी गालिया भी दे दी उस लड़के को उसके बाद से जो है उनकी वीडियो और भी जादा वाइरल होने लग गए है पहले तो सभी को ये पता था कि चंगानी कलब कचोड़ी वाले अंकल जो है काफी गुसे वाले है लेकिन गुसे में वो इतना जादा अब्यूसिव लाइंग वे जूस करेंगे इसका अंदाजा किसी को भी नहीं था तो काफी जादा पहस बात होने के बाद जो है जगड़ा शान्त हुआ लेकिन गुसे में चंगानी अंकल ने इतनी जादा गाली दे दी इस बंदे को कि वो और भी जादा वाइरल हो गए देखो इनके कचोड़ी का तारीफ तो हर कोई करता है जो कि पिछले 40 साल से इनके ही दुकान से कचोड़ी खा रहा है वो भी बिना किसी फेम के तो अब काम के टाइम अगर कोई भी फूट व्लॉगर या फिर कोई भी जाके उनसे कुछ गलत शलत क्वेशन पूछ रहा है वो भी काम के टाइम तो सूचो कितना गुसा आएगा हाँ गुसे की बात कर रही हूँ लेकिन चंगानी अंकल का गुसा जो है वो आसमान जूता है और इस बार सारी हदे पार करने के बाद चंगानी अंकल ने इस लड़के को गालिया बग दी तो मैं तो यही कहूंगी कि चंगानी अंकल के पास जाके अगर वीडियोज बनाने है तो सी टाइम जाओ जब उनका मूड अच्छा हो या फिर वो मूड में रहे आपको अच्छे से ट्रीट करें आपको अपनी कचोड़िया अच्छे से खिलाए प्यार से खिलाए और जब देखो उनका मिजज कुछ घरमा सा है तो उस टाइम उनसे कोई भी सवाल जवाब ना करें और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें